मार्केट खुलने के साथ ही नीचे का मूव दे रहा था, लेकिन जैसे मैं बाई करने के लिए आया तो मूविंग एवरेज के पास पहुंचा, तो मैंने सोचा कि सतासी पे खरीद लेता हूं, लेकिन वो धीरे धीरे प्राइस बढ़ने लगा, तो मैंने अट्ठासी में फाइनली उसको बाई कर दिया। बाई करते ही मैंने देखा कि मुझे लॉस होने लगा, पहले पचासी, नब्बे, एक सौ बीस। थोड़ा सा मुझे लगता कि मैंने गलत टाइम पे कर दिया, इसलिए मैं तुरंत ही अपना स्टॉप लॉस लगाता हूँ। 88 पे खरीदा था, 85 पे मैं अपना स्टॉप लॉस लगा देता हूँ। स्टॉप लॉस लगाने के बाद मार्केट को दोबारा वॉच करता हूँ तो मार्केट ऊपर जाने लगता है, जबकि मैंने तो पुट लिया था। लेकिन क्या रहता है कि पुट का ओ आई बढ़ा हुआ था, तो जिससे मुझे ऐसा लगा कि नहीं भाई मार्केट तो नीचे ही जाएगा, और जैसा मैंने सोचा तो वैसा ही हुआ। वो धीरे धीरे रेड एंड ग्रीन होने लगा, थोड़ा सा ग्रीन थोड़ा सा रेड, तो मुझे लगा कि नहीं भाई यार मार्केट मेरे साइड ही जाएगा। और साथ में मैं चार्ट भी आपको दिखा रहा हूँ, देखिए कैसे रेड कैंडल बन रही है। मार्केट पहली वाली रेड कैंडल को क्रॉस कर ही नहीं रही है, और फाइव मिनट में देखें तो भी मार्केट नेगेटिव ही जा रहा है, और वन मिनट में देखें तो भी नेगेटिव जा रहा है। तो मैं बना रहा और धीरे धीरे देखिए मेरा प्रॉफिट बढ़ता गया, ढाई सौ, दो सौ। एक मन तो किया बीच में कि मैं एग्जिट कर दूं, लेकिन नहीं यार, मैंने सोचा कि एग्जिट करने का अभी कोई रीजन नहीं है। जब भी आपका एग्जिट करने का मन करे तो एक बात खुद से पूछो, क्या सही रीजन है एग्जिट करने का? मैंने कहा नहीं, अभी नहीं। तो मैं थोड़ा सा वेट और करने लगा। जैसे वेट करने लगा तो रेड कैंडल धीरे धीरे नीचे जाने लगी और मेरा प्रॉफिट इंक्रीज होने लगा। लेकिन फिर अचानक फिर फिर घटा प्रॉफिट। फिर मैंने सोच ही लिया था या तो स्टॉप लॉस या तो टारगेट, दो में से एक चीज ही लूंगा, बीच में मैं एग्जिट ही नहीं करने वाला। तो धीरे धीरे प्रॉफिट बढ़ने लगा, चार सौ, चार सौ, साढ़े चार सौ, पाँच सौ तक चला गया। मैं बहुत खुश हुआ, लेकिन फिर चार सौ में आया तो थोड़ा सा डर भी लगने लगा, मन किया एग्जिट कर दूं। लेकिन जब मार्केट को देखा तो मार्केट तो अभी भी निगेटिव जा रहा था। फिर पाँच सौ चालीस, साढ़े पाँच सौ, छः सौ बीस, छः सौ अस्सी, तो मैंने फाइनली सोचा कि अब मैं एग्जिट करूंगा। तो मार्केट में लिमिट ऑर्डर लगाया, लिमिट ऑर्डर लगा के तुरंत एग्जिट मार दिया। और जैसे ही एग्जिट मारा तो मेरा स्टॉप लॉस भी लगा था, उसको स्टॉप लॉस को कैंसिल किया और फाइनली अपना प्रॉफिट देखते हैं कितने का हुआ। ये देखो दोस्तों, छह सौ पचपन रुपए का सिर्फ तीन मिनट में प्रॉफिट हो गया।